हेलो स्टूडेंट्स केसी और लो ठीको तो आज हम करेंगे स्टार्ट स्टेटिस्टिक्स क्या करेंगे स्टेटिस्टिक्स तो चैप्टर 14 है इसका नाम है स्टेटिस्टिक्स तो एक्सरसाइज 14.1 ठीक है क्या करेंगे एक्सरसाइज 14.1 स्टार्ट करेंगे तो चलो स्टार् अब यह पहले ना इधर क्या करूंगी यहां पर ने टेपल बना लूँगी ठीक है ताकि आप लोगों को कोई मुश्किल ना आए वहां पर कोई मुश्किल हो जाएगा नमबर आफ प्लांट्स यहां पर है नमबर आफ हॉसेज ठीके अब हम करेंगे स्टार्ट यहां से कोई मुश्किल नमबर आफ है वहां पास इस रवी वास कंड़क्टिड बाई ए ग्रूप अफ्टूडेंस क्या है इस रवी वास कंड़क्टिड बाई ए ग्रूप अफ्टूडेंस क्या है? इस सर्वी वस कंड़क्तिट पोई जुरूप अवेरिन्मेंट अवेर्नेंस प्रोग्राम एज इन पर्ट अवेर्नेंट अवेर्नेस program खिके यदा ये survey was conducted, एक survey conducted किया गया by a group of students as a part of their environment awareness program in which they collected the following data in which they collected the following data जिसमें उन्होंने नीचे दियाओवा data जो है, वो collect किया ठीके, regarding the number of plants in 20 houses in a locality regarding, क्या है, regarding the number of plants in 20 houses, खिके, regarding the number of plants in 20 houses, find the mean number of plants per house find the mean number of plants per house find the mean number of plants per house तो which method did you use for finding the mean and why गोर पूछा इन्होंने which method did you use for finding the mean and why ठीके, 0 to 2 2 to 4 4 to 6 6 to 8 8 to 10 और 10 से 12 ठीके, 12 से 14 भी है ठीके, समझा गई यहाँ पर है 1, 2, 1, 5, 6 1 2 1 5 6 1 2 1 5 6 और 2 3 6 6 6 7 7 9 10 11 11 12 12 12 12 13 12 13 13 14 14 15 15 16 17 19 17 19 इन विच दे कॉलेक्टिट दा फालिंग डाटा जिस वे उन्हें यह जो डाटा दिया है यह कुलेक्ट किया रिगार्डिंग नंबर आप लॉंटी हाउसे ठीक है नंबर आप लॉंटी हाउसे में किते लगे हैं find the mean number of plants per house अब में क्या find करना है mean number of plants per house which method did you use for finding the mean and why को सा method जो है वो आप रोगों ने use किया mean को find कर दे के लिए और क्यूँ ठीके समझा गई आपको तो चलो start करते हैं number of plants number of plants यहाँदी क्या है number of plants लिखेंगे number of plants number of houses number of houses यहाँदी F.I number of houses F.I class mark class mark ठीके और F.I.X.I अब हमारे पास नंबरा प्रांच जो दीए हैं पहले बोलीगी हैं 0-2, 2-4, 4-6, 6-8, 8-10, 10-12, or 12-14 यह हमने लिखेंगे number of plants 0-2, 2-4, 4-6, 6-8, 8-10, 10-12, or 12-14 फिके समझा गई यह हमने लिखें number of plants अब number of houses यह भी लिखेंगे 1-2, 3-1, 2-1 है 1-2, 1-5, 6-2, and 3 यह लिखेंगे हैं हमने number of houses ठीके? अब glass mark XI ठीके? वो निकालना है कैसे निकालते हैं? यह जो number of plants है ना जैसे 0-2 है 0-2 upon 2 तो हमने पास आजएगा 2 upon 2 2 cancel होगे पहले का class mark आजएगा हमने पास 1 समझा रही है कैसे निकालना है? जैसे 2 और 4 है यह देखो यह 2 और यह 4 इस दोनों को plus करेंगे 2 plus 4 upon 2 2 plus 4 होगे 6 upon 2 2 1s are 2, 2 3s are 6 दूसरा class mark आजएगा हमने पास 3 ठीक है? समझ आ रही है? आ रही है न समझ गेटा तीसरे में क्या करेंगे? यह हमाँ मैं करके बगता है यह ऐसे लिख देती हूँ मैं आपणों को 0 plus 2 upon 2 is equal to 2 upon 2 कट गया तो 1 आ गया अगले मी जासे 2 plus 4 upon 2 6 upon 2 आजएगा 3 4 plus 6 upon 2 10 upon 2 आजएगा 5 ठीक है? 6 plus 8 upon 2 14 upon 2 7 आगया 8 plus 10 upon 2 18 upon 2 9 आगया 10 plus 12 upon 2 22 upon 2 11 आगया 12 plus 14 upon 2 20 6 upon 2 13 आगया इतना आगया? 13 1, 3 क्या है? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 समझा गई? ऐसे निकालने हैं आपने क्लास मार्क कोई मुश्किल तो नहीं है समझा गई न? चलो खीक है ऐसे आप लोग क्लास मार्क निकालोगी? अब हमने निकालना है F, I, X, I ठीक है? यह जो ग्लास मार्क है न? यह X, I है ठीक है? अब F, I, X, I means 1 into 1 1 into 1 हो गया 1 2 into 3 6, 1 into 5 5, 5, 5 into 7 35, 6 into 9 अगे पीसे नहीं हो जाएं 2 into 11 22, 3 into 13 13 अगे यहाँ जाक आप लोगों को समझागी पूरी? कैसे निकालना है? ग्लास मार्क मैंने आप लोगों को बता दिया इन दोनों को प्लास करना है आप अन्डू करना है तो आपको ग्लास मार्क निकलेंगे उसके बाद F, I, X, I, कैसे निकालना है? इसको और इसको पर्टिप्लाइ करोंके तो आपका F, I, X, I, निकर जाएगा ठीक है समझा गई तो अग क्या करना है आप लोगों ने Sigma Phi यह सारी जो Terms है ना इनको Plus करना है Sigma Phi ठीक है अब आपको Plus करने की भी जुरूरत नहीं है इन्होंने दिया है 20 houses यारी यह होंगे 20 अगर तो आपको Plus करके 20 आता है It means ठीक है ठीक है समझा गई और बहुत के करेंगे Sigma Phi XI Sigma Phi XI इन सब को Plus करेंगे तो आजाएगा 162 किता आजाएगा 162 और यह वाद आप देखो कोई प्राब्लम तो नहीं है इसको भी ऐसे करो नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा ठीक है अब हमने निकालन मीन मीन होता है X बार ठीक है तो मीन का क्या फार्बूला है Sigma Phi XI upon Sigma Phi देख लो कि हम से Sigma Phi XI upon Sigma Phi ठीक है तो आजाएगा मारे पास X पार is equal to यह है मारे पास 162 और यह है मारे पास 20 अगर हाँ 2 से करें 2 टेंसार 20 2 एटसार 60 तो यहादी 81 पार 10 81 को अगर हम 10 6 करते हैं डिवाइट 10 एटसार 81 10 पार 10 तो आजाएगा है मारे पास 8.1 ठीक है तो हमारा मीन किता आदेगा 8.1 तो आज़ एट मेली होगे therefore मीन नमबर अब प्लांट्स is equal to 8.1 मीन नमबर अब प्लांट्स कितने आगे 8.1 तो अब आप लोगों को इस पोस्चिन की सबज आगे यह मैटा आगे यहाँ देखो देखो यहाँ से शाबस चलो इक और पोस्चिन का लेगे तिके हम आप लेगे यहाँ से शाबस्चिन का लेगे यहाँ देखो प्लांट्स हम अब आप लोगों का लेगे यहाँ से खेखो यहाँ से खेखो लोगगे यहाँ से फ Coconut करेंगे कोर्शन अबर सेकेंड अब यहां पहले टेबल यहां पर बना लेती हूं यहां पर आएगा डेडी वेजिस और यहां पर आएगा नमबर आव बर्फर्स डेडी वेजिस और नमबर आव वर्कर्स अब बर्फर्स हैं 100 से 120 100 से 120 120 से 140 140 से 160 160 से 180 180 से 200 ठीक है 180 से 200 यहां तक ही है माले पास और यहां आजेंगे 12, 14, 8 12, 14, 8 उसके बाद 6 और 10 ठीक है डेडी वेजिस और फिर नमबर आव वर्कर्स अब क्या है कोश्चर्ट Consider the following distribution of daily wages Consider the following distribution of daily wages Consider the following distribution of daily wages of 50 workers of a factory क्या है क्या है क्या है क्या है Find the mean daily wages of the workers Of the factory by using Of the factory by using Appropriate method Appropriate method अब जो पहले हमने किया था ना मैंने उसमें लिखा लिए यार नहीं रहा जो first question अभी हमने किया है उसमें मैंने कौन सा method direct method यूज किया है क्यूंकि उसमें बहुत छोटा सा था तो हम क्या कर सकते थे उसमें direct method यूज किया है तो चलो पहले मैं लिखी देती हूं इन इस case इस case में क्या है we will use step variation method तो क्या है मैं लिखती है कि इस case में we will use step variation method आप क्या करेंगे step variation method का यूज करेंगे ठीक है समझागी आप लोगों को तो चलो बनाते हैं table यहां तक रख लेते हैं पहले देते हैं कितना चाहेगा class interval frequency fi class interval frequency fi class marks xi class marks क्या है class marks आगे xi उसके बाद ui xi minus a upon h और last में जो आएगा हो आएगा fi ui इस step deviation method है क्यों सा method है fi ui तो यह बन गया हमारा table ठीके अब क्या है यहां पर a जो होता है आपको पता है ए किसको होते हैं यह बोती काली में लिख लेती हूँ ना hundred, one twenty hundred, one twenty one twenty से one forty one forty से one sixty one sixty से one eighty और one eighty से two hundred ठीके यहां तक हमने लिख लिया चोड़ो यहां तक हमारा हो गया आप देखो इसको हरने करना है 12, 14, 8, 6 12, 14, 8, 6, 10 12, 14, 8 यहां पर है न 8, 6 और 10 ठीके क्या है 12, 14, 8, 6 और 10 अब यहां पर assumed mean जो हम assume करते हैं यह होता है वहारा assumed mean क्या होता है assumed mean जो हम अपनी मज़ी से assume करते हैं तो हम दो उपर छोड़ेगे दो नीची जो बीच वाला है 140 और 160 के बीच में assumed mean मानेगे हम यहां पर 150 इतना मानेगे assumed mean 150 देख लो आप लोग कैसे इसको देख दिया है यहां से अपनी assume में लेना है 150 ठीके अब क्या है class interval class interval कैसे निकलता है class interval अब देखो 120 माइनस 100 120 में से एगर हम 100 माइनस करते हैं तो हमारे पास बचता है 20 क्या बचता है 20 तो यह 20 जो है यह हमारा class interval है क्या है यह हमारा class interval है ठीके समझा गी हम लोगों को तो चलो start करते हैं हम question को अब यह भी मैं यही निकाल के बता देती हूँ आप लोगों को फिर आपको मुश्किल बनेगी ठीके हैं अब मैंने आपको बताया था class marks xy कैसे निकालते हैं तू के साथ फैला आएगा 110 ठीके दूसरा आएगा 130 130 फिर आएगा 150 जो हमारा assumed mean है यह ठीक है यह 150 आ गया उसके पास 170 और 190 मैंने आप लोगों को प्रोसीजर समझा दिया है कि आप लोगों ने यह कैसे निकालना है यह जो 100 है और 120 है इन दोनों को आप लोग प्लस करोगे अपान टू करोगे यह मैंने एक करके बताया है 110 इसी तरह नेक्स दोनों को प्लस करोगे अपान टू करोगे 130 ठीक है समझा गई तो आगे चलो क्लास मार्क्स निकल की यू आई इस होता है एक साई माइनस ए अपान एच अब एक साई किता है हमारे पास एक साई यह पर पहली टर्ड में है हमारा 110 माइनस ए एक किता है 150 अपान एच एच किता है हमारे पास हाइट कितनी है श्रबस बताओ 20 एच किता है 20 तो माइनस 40 50 में से क्या निकल है माइनस 40 यह पान 20 आगया 00 चलेगे 2 1s आ 2 2 2s आ 4 तो यह आगया माइनस 2 इस तरह से आप लोग यह सारा निकल होगे पहले का आएगा माइनस 2 दूसरे का क्या आएगा माइनस 1 फिस 0 ठीके फिर 1 और फिर 2 इस तरह से आप यह सारा निकल होगे पहले आएगा माइनस 2 फिर माइनस 1 फिर 0 1 और 2 इस तरह से आप मेरा सारा निकल जाएगा फिर FIUI FIUI मेंस यह 12 इंटू माइनस 2 किता हो जाएगा माइनस 24 14 इंटू माइनस 1 माइनस 14 8 इंटू 0 0 6 इंटू 1 6 10 इंटू 2 20 तो यह आगया माइनस 24 माइनस 14 0 6 और 20 ठीक है जब हम इसको करेंगे सिग्मा FIUI तो मारे पास किता आजाएगा यह टोटल आजाएगा मारे पास माइनस 12 अब आप पोलोगे माइनस 12 क्यों आया है आप देखो दो और नहीं है माइनस की बाकी प्लास की 20 और 26 प्लास की है माइनस की किती है 24 यह किता हुआ 8 38 तो 38 बड़ा है ना यानि माइनस 38 एक मेंसे 6 निकाले 2 तो माइनस 12 आगया हमारा यह यहां ठीक है समझा भी उसके बाद चलो अब यहां पे सिग्मा FI ज़रेगे यह है 50 दिया भी हुआ है 50 हो 50 बड़कर्स है तो यह 50 है अब हमें निकालना है क्या है डेली बेजी जब मीन मीन निकालना है ना तो UI is equal to step deviation method से हम निकाल रहे हैं UI UI is equal to क्या बनेगा XI minus A upon H क्या बनेगा XI minus A upon H is equal to 110 minus 150 upon 20 is equal to minus 40 upon 20 minus 2 किता आया minus 2 ठीके समझ आगी औरी बात समझ गहीं या नहीं तो यह हमारा answer है तो मुझे लगते आप लोगों को यह coaching जो है यह समझ आ गया होगा ठीके थोड़ा calculations बगयरा जो हैं यह करनी पड़ती हैं mathematics में तो हर जगाए calculations हैं तो आप लोग अच्छी तरह कर लेना ठीके next time करेंगे thank you ठीके तो आप लोग जो है यह questions जो है यह गल में सारे revise कर लेना thank you